सो yes आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा। I am still 19 years old and here is my Aadhaar card. आप यहाँ पे देख सकते हो कि 2001 डेट ऑफ बर्थ है मेरा एंड ये पिक है मेरी जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, तो इसे इग्नोर करना। एंड आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपना testosterone report जो कि मैंने अभी हाल ही में कराया है। तो रिपोर्ट दिखाने से पहले मैं आपको थोड़ा अपना बैकग्राउंड बता देता हूँ कि मेरा लाइफस्टाइल बैकग्राउंड कैसा रहा है। तो पिछले चार साल से मैं वर्कआउट कर रहा हूँ। जब मैं क्लास टेंथ में था तो मैंने वर्कआउट करना स्टार्ट किया था and currently I am in the first year of my college and twelfth के बाद मैंने एक साल का ड्रॉप लिया था, तो ओवरऑल चार साल हो गए वर्कआउट करते हुए। चार साल से ही मैं पूरा कंसिस्टेंट रहा हूँ जिम में, हमेशा कंसिस्टेंसी मेंटेन रही है मेरी। एंड पिछले चार साल से ही मैं अच्छा डाइट भी ले रहा हूँ, डाइट भी काफ़ी अच्छी रही है मेरी। तो उस हिसाब से आप समझ जाना कि रिपोर्ट जो भी आएगा मेरा। तो रिपोर्ट मैंने दो तरह का testosterone बेसिकली होता है, एक होता है टोटल testosterone और दूसरा होता है फ्री testosterone. तो ये दोनों ही टेस्ट मैंने कराया है एंड ये दोनों ही के रिपोर्ट्स हैं मेरे पास अभी। एंड आज के इस वीडियो में बेसिकली मैं मेरे testosterone report के बारे में ही बात करूंगा। testosterone क्या होता है वो आप लोग सबको पता ही होगा अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो। अगर शॉर्ट में बात करें तो testosterone is a hormone जो कि मेल कैरेक्टरिस्टिक्स देता है and it is one of the most important hormone when it comes to muscle building. तो ये जो दो testosterone टेस्ट मैंने कराया है उसका मुझे अराउंड वन थाउजेंड रुपीज़ पड़ा है। फ्री testosterone का मुझे I think कि सिक्स हंड्रेड के आसपास पड़ा है एंड जो टोटल testosterone है उसका मुझे फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास पड़ा है। आप कहीं भी करवाओगे तो फ्री testosterone थोड़ा महंगा है, टोटल testosterone से ज़्यादा प्राइस पड़ेगा आपको फ्री testosterone का, आप चाहे कहीं भी करा लो। अभी हम थोड़ा बात कर लेते हैं कि ये फ्री testosterone और टोटल testosterone में डिफरेंस क्या होता है। तो जो टोटल testosterone होता है वो पूरा अवेलेबल नहीं होता है muscle building के लिए, उसमें से ऑलमोस्ट 98 से 99% तक वो जाकर दो तरह के प्रोटीन के साथ जाकर बाइंड कर जाता है, जो कि होता है S H B G and albumin protein. ये दोनों के साथ वो जाकर बाइंड हो जाता है और जो बचता है उसे हम बोलते हैं फ्री testosterone, जो कि हमारे टिश्यूज़ के लिए अवेलेबल होता है muscle building जैसे प्रोसेस के लिए। तो आप अगर कराना चाह रहे हो तो I would recommend कि आप टोटल ही कराओ। अगर टोटल आपका कम आ रहा है देन आप फ्री करवा सकते हो, देख सकते हो कि आपका फ्री कम है कि नहीं। But in most of the cases अगर आपका टोटल testosterone अच्छा है तो आपका फ्री testosterone भी सही होगा। मैंने बस क्यूरियोसिटी में आकर ये दोनों ही टेस्ट करवा लिया था। आप अगर टोटल भी कराओगे तो that will do the job. अब हम चलिए देखते हैं कि मेरा रिपोर्ट एक्चुअली में क्या आया है। तो यहाँ पर मेरे पास जो है ये फ्री testosterone का रिपोर्ट है एंड जो टोटल testosterone है वो मेरा फ़ोन में अवेलेबल है। तो सबसे पहले फ्री देखते हैं कि फ्री में कितना रिपोर्ट आया है। तो ये जो लैब है इसका रेंज है, अगर आप 19 इयर्स से 55 इयर्स के बीच में अगर आप मेल हो तो इसका जो होना चाहिए फ्री testosterone का रेंज वो होना चाहिए 1.00 से लेकर 28.28 तक PGML। एंड जो मेरा रिपोर्ट आया है दैट्स अराउंड थर्टी पॉइंट five five P G M L जो कि थोड़ा ज़्यादा है, जितना रहना चाहिए उससे थोड़ा सा ज़्यादा। ये भी मैं आपको स्क्रीन पे यहाँ पे शेयर कर दूंगा, वो आपको क्लियरली दिख जाएगा। जैसे कि रहना चाहिए मैक्सिमम रेंज जो है वो 28.28 है, बट मेरा मैक्सिमम जो रेंज है उससे थोड़ा ज़्यादा फ्री testosterone है। अब देखते हैं कि मेरा टोटल testosterone जो है उसका क्या रेंज आया है। सो, इस लैब के अकॉर्डिंग जहाँ से मैंने अपना टोटल testosterone का टेस्ट कराया है उसके अकॉर्डिंग 400 से लेकर 1080 एनजीडीएल के बीच में नॉर्मल रेंज होता है टोटल testosterone का। ये लैब टू लैब वेरी कर सकता है, बहुत सारे लैब में ये 300 से भी रेंज स्टार्ट हो जाता है एंड बहुत सारे लैब में 280 से स्टार्ट होता है। तो आप जो सा भी लैब में करा रहे हो वहाँ का जो रेंज दिया हुआ है आप उसे फॉलो करो। तो मेरे केस में मेरा जो टोटल testosterone का रिपोर्ट आया है दैट 677। अभी मैं आपको स्क्रीन पे डाल दूंगा, अभी मैं इसे शो करूंगा तो दिखेगा नहीं सही से, इसलिए स्क्रीन पे आपको अभी दिख रहा होगा मेरा जो भी रिपोर्ट है। एंड जो मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन है, मोस्ट ऑफ द जो नॉर्मल पॉपुलेशन है जो जिम नहीं जाती हैं, जो हेल्दी लाइफस्टाइल को उतना फॉलो नहीं करती हैं, उनका जो रेंज है वो समवेयर बिटवीन 400 से 500 के बीच में हो सकता है। और अगर बहुत ज़्यादा वो जेनेटिकली बेस्ट है तो वो 600 तक भी रेंज हो सकता है। एंड बहुत rarest of the rarest population का वो एकदम मैक्सिमम एंड पे भी हो सकता है, दैट इज़ अराउंड 800, 900, 1000। एंड जो एनाबॉलिक्स लेते हैं, steroids का यूज़ करते हैं, उनका तो फिर बहुत ज़्यादा रेंज होता है, 1500 भी हो सकता है, 3000 भी होता है, बहुत एक्सट्रीम केस पे उनका रेंज होता है, बहुत ज़्यादा होता है, विच इज़ नॉट गुड। मेरा पूरा मकसद यही था ये रिपोर्ट करने का, बिकॉज मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस रहता हूँ ये सब चीज़ों को लेकर कि मेरे बॉडी में जो चल रहा है वो क्या है, कैसा रिपोर्ट आया है। तो आप भी अगर क्यूरियस हो अपने बारे में, आप जानना चाहते हो कि आपकी बॉडी कैसा, आपके बॉडी फंक्शन कर रही है, तो आप भी करा सकते हो, डेफिनेटली आप करा सकते हो ये टेस्ट। ऐसा कुछ नहीं कि मुझे बहुत साइन एंड सिम्टम्स आ रहे थे लो testosterone का। मेरा testosterone हायर देन नॉर्मल है, मतलब जितना नॉर्मल लोग का रहता है 500, 550 रहता है, 500 रहता है, समवेयर बिटवीन दैट, बट उससे थोड़ा सा हाई रेंज में है, विच इज़ गुड, बहुत कम नहीं है एंड होना भी चाहिए। अगर इतना आप एक्टिविटी कर रहे हो तो आपका डेफिनेटली थोड़ा testosterone हाई रहेगा अगर आप अच्छी डाइट भी ले रहे हो। So that being said, video को यहीं ख़त्म करते हैं। So that's all for this video guys, see you soon in my next video, till then bye bye.